Hi guys, my name is doctor Nisha Nagpal और आज हम बात करेंगे कि अगर आपके इस साइड यानी कि यहाँ पे हमारा TMJ जॉइंट होता है, temporomandibular joint, वहाँ दर्द रहता है, बात करने पे दर्द होती है या किस प्रकार की कोई सूजन आ गई है कान के पास, तो इसको हम temporomandibular joint disorder बोलते हैं, यानी कि TMJ disoder. तो इसके बारे में हम जानेंगे, इसके लक्षण के बारे में जानेंगे, इसके कारणों के बारे में जानेंगे और इसके Home treatment के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। तो जान लेते हैं temporomandibular joint होता क्या है। तो ये हमारा जॉइंट होता है जो हमारा स्कल यानी कि हमारी खोपड़ी और हमारा जो नीचे का जबड़ा होता है यानी कि मैंडिबल हमारा, उसको ये यहाँ ये यहाँ पर दोनों कनेक्ट होते हैं। तो यहाँ पर जो जॉइंट बनता है उसको हम temporomandibular joint बोलते हैं। हमारा कुछ इस प्रकार का यहाँ पर बॉल एंड सॉकेट जॉइंट होता है। जब हम खाना खाते हैं तो ये कुछ इस तरह से मूव करता है, तो इसको हम टीएमजे जॉइंट बोलते हैं। तो इसके लक्षणों के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर टीएमजे की साइड पर जहाँ पे मैंने आपको जॉइंट बताया है वहाँ पर दर्द होना, खाना खाते समय या फिर सोते समय यहाँ पर दर्द होना, किट किट की आवाज़ आना, यहाँ से ज़्यादा बड़ा मुंह नहीं खोल पाना या फिर कान के पास कुछ सूजन आ जाना, ये इसके लक्षण होते हैं। तो ये सारे हमारे लक्षण होते हैं अगर हमारा यहाँ पर जो जॉइंट है वहाँ की जो हड्डी है वो घिस जाती है, किसी भी कारण की वजह से अगर वो हड्डी घिस गई है तो ये हमारे लक्षण दिखेंगे। कई बार तो क्या होता है जब हमारी ये हड्डी आगे की तरफ खिसक जाती है और किन्हीं किन्हीं में अगर वो बड़ा मुंह खोले, आ, किसी भी तरह से ऐसे उबासी ले, यौन करे, तो यहाँ पर जो है हड्डी आगे की तरफ खिसकने की वजह से जो है मुंह खुला का खुला रह जाता है, वापस बंद नहीं होता। इस कंडीशन को जॉ लॉक बोलते हैं हम। तो इसके लिए कई बार कई लोगों को डॉक्टर के पास जाना पड़ता है अपना वापस से जबड़ा अपना लोकेट करवाने के लिए। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कारणों के बारे में कि इसके Causes क्या हैं, ये किस कारण की वजह से हो रहा। तो सबसे पहले अगर आपके टीएमजे साइड पे कोई किसी भी तरह की एक्सीडेंट से कोई इंजरी हुई है या पे गिरे हो या पे कुछ चोट लगी है, या फिर कई बार जो होता है कई लोग जो है वो एक ही साइड से खाना खाते हैं, अपना एक साइड यूज़ नहीं करते, एक ही साइड से चबाते हैं, या फिर अगर उनके वहाँ पर दांत नहीं है या किसी कारण की वजह से दर्द रहता है, दांत में कुछ केरीज लगी हुई है, वो कारण की वजह से अवॉइड करने के लिए एक ही साइड से खाते हैं, या फिर कोई कारण नहीं है फिर भी एक ही साइड से खाते हैं, उस वजह से अनइवन फोर्सेस लगती हैं हमारे दांतों में और वो हमारा टीएमजे साइड पे इफेक्ट करता है। कई लोगों को रात को सोते समय दांतों को घिसने की आदत होती है। फिर कई लोगों को कुछ ऐसी हैबिट्स होती हैं दांत पेंसिल को या फिर पेन को या फिर किसी भी तरह दांत को ऐसे ऐसे घिसने की आदत होती है, उस कारण ये भी एक कारण होता है। स्ट्रेस में भी जो है स्ट्रेस भी एक कारण है। अर्थराइटिस की कंडीशन में भी tmj disoder देखा जाता है। तो अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। तो यहाँ पे जनरली इस कंडीशन में जो है Home treatment ही ज़्यादा एडवाइजेबल रहता है, क्योंकि ये जो है क्लिनिकल ट्रीटमेंट से ज़्यादा Home treatment में ही ठीक हो जाता है। तो कम से कम ये जो ट्रीटमेंट मैं आपको बता रही हूँ इसको पंद्रह से एक महीने तक जो है आ, करना पड़ता है और depending upon the severity of the condition कितना सिवियर है वो भी देखा जाता है। अगर ज़्यादा सिवियर होता है तो वो जो इस इस टाइम पीरियड में ठीक नहीं होता है तो उसको फिर हमको डॉक्टर को दिखाना पड़ता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि अगर इस कंडीशन में जो है हमें सॉफ्ट डाइट लेनी है, सॉफ्ट फूड खाना है, किसी भी प्रकार का कोई हार्ड या फिर कोई ऐसी चीज़ जिससे जिसकी वजह से बड़ा मुंह खुले वो नहीं खाने हैं। जैसे बड़ा मुंह खोलने के लिए बर्गर खाते हैं या फिर गोलगप्पे खाते हैं, आ जिसमें बड़ा मुंह खोला जाता है, वो चीज़ें अवॉइड करनी है। कि मैंने आपको कारण में बताया था दांत घिसने की आदत है, रात को सोते समय अगर आदत है तो उसके लिए आप जाके नाइट गार्ड बनवाइए डेंटिस्ट से। और अगर ऐसी कोई आदत है आपको पेन या पेंसिल चबाने की तो उसको आपको डिसकंटिन्यू करना पड़ेगा उस आदत को। एक साइड से खाना खाते हैं तो उस आदत को भी आपको डिसकंटिन्यू करना पड़ेगा। एक साइड दांत नहीं है उस कारण की वजह से आप एक साइड से खाते हैं तो डेंटिस्ट के पास जाके वहाँ पर जो है दांतों को लगवाइए, उसका इलाज करवाइए। कुछ एक्सरसाइज की बात कर लेते हैं जिससे कि काफ़ी जो है आराम मिलेगा। आपको जो है एक फिंगर यहाँ रखनी है टीएमजे साइड पे और एक फिंगर यहाँ रखनी है और धीरे धीरे जो है अपने मुंह को खोलना है। और सेम ही हम इस साइड पे कर सकते हैं। अगर आपको इस साइड पे दिक्कत है तो इस साइड पे भी कर सकते हैं, और अगर दोनों साइड है तो एक एक बार इस साइड एक बार इस साइड जो है आप ऐसी एक्सरसाइज कर सकते हैं। यॉर्निंग करते हुए, उबासी आते हुए अपने नीचे वाले जबड़े को सपोर्ट कीजिए जिससे कि बड़ा मुंह ना खुले, बड़ा मुंह ना खुले जिससे कि। और टू फिंगर से ज़्यादा माउथ ओपनिंग नहीं करनी है, इसी रिस्ट्रिक्टेड माउथ ओपनिंग में ही आपको खाना खाना है और बात भी ऐसे ही इसमें ही करनी है। तो ये आपको कम से कम एक महीने तक ऐसे फॉलो करना पड़ेगा। तो आज की वीडियो बस यहीं तक ही थी। Thank you so much for watching.